वैश्विक महामारी कोरोना वारस के बढ़ते हुए संक्रमन को रोकने के लिए पूरे देश में इस वक्त लॉकडाउन है इसके चलते काम धंदे बंद होने के वज़े से गरीब लोकों के सामने अब खाने की समस्या खड़ी हो गई है ऐसे में CRPF की Rapid Action Force ने जरतमन्दों को राशन सामगरी और भोजन के पैकेट्स वित्रित किये इस दौरान Rapid Action Force के कमांडेट लीलाधर महरानिया और द्वित्य कमान अधिकारी सुरेश सिंग के नित्रत्व में सीकर रोड और आगरा डोड पड जुग्गी जोपडियों में ये राशन सामगरी वित्रित की गई साथ ही में आमजन से घरों में रहने की अपील भी सौरान उनकी द्वारा की गई